हेलो गाइस, आज के हमारे वीडियो का जो टॉपिक है वो है radian. आज के इस वीडियो में हम radian के ऊपर अच्छे से डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि radian क्या होती है, उसके बाद हम ये देखेंगे कि डिग्री और radian के बीच में क्या रिलेशन है। आपने देखा होगा कि जो trigonometric फंक्शन होते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए साइन फंक्शन है, तो साइन फंक्शन की 90 डिग्री पे जो वैल्यू होती है वो वन होती है, और साइन पाई बाय टू पे जो वैल्यू होती है वो भी वन होती है। तो आप यहाँ पे देखिए कि trigonometry में radian वर्क करती है, तो यहाँ पर trigonometry में radian किस तरह से काम करती है, क्यों काम करती है, इसके पीछे क्या कारण है, ये भी हम इस वीडियो में देखेंगे। उसके बाद ये जो radian है इसका यूज़ कहाँ होता है ये भी हम देखेंगे, है ना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम radian को समझते हैं कि radian क्या चीज़ है। तो radian क्या है, मान लीजिए एक सर्कल है जिसकी रेडियस are है। अगर हम यहाँ पर एक आर कर लें जिसकी लेंथ इस रेडियस के बराबर है, और इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिलाते हुए अगर एक लाइन खींचे तो यहाँ पे जो एंगल बनता है इसी को हम radian बोलते हैं, और यहाँ पे जो एंगल है इसको हम वन radian बोलते हैं, है ना। तो आप देखिए ये जो radian है ये क्या चीज़ कर रही है, ये भी एंगल को मेज़र करने का काम कर रही है। जैसे डिग्री एंगल को मेज़र करती है, बिल्कुल वैसे ही radian भी एंगल को मेज़र करती है, लेकिन इसका जो मेज़रमेंट का तरीका है वो थोड़ा सा अलग है। आप देख सकते हो कि यहाँ पर जब हम ये जो रेडियस है इसकी लेंथ के बराबर एक आर्क ड्रॉ करते हैं, उसके बाद सेंटर से इस पॉइंट को मिलाती हुई एक लाइन खींचते हैं, और यहाँ पे जो एंगल बनता है उसको हम वन radian बोलते हैं, है ना। ये भी बस एंगल को मेज़र करने का काम कर रहा है। अब हम क्या करेंगे कि आप देखिए यहाँ पर इसको हम वन radian बोल रहे हैं, तो अगर हमको पता करना है कि सर्कल के फुल रोटेशन में कितना radian होता है तो उसको कैसे पता करेंगे। इसको पता करने के लिए हम कंपैरिजन का यूज़ करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो कि जब हमने यहाँ पर वन आर्क ड्रॉ करी तो हमको यहाँ पर वन radian मिला, ठीक है। तो इसको हम इस तरह से लिख रहे हैं, R equal to one radian. मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा कि इस आर्क की लेंथ इस radian के बराबर है, ऐसा नहीं है ना, ये बस हमने कंपैरिजन किया है। नहीं तो आप ऐसा समझो कि इसकी लेंथ इस radian के बराबर है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। इसके बारे में कंफ्यूजन मत होइएगा, ये सिर्फ कंपैरिजन है कि जब हम वन आर्क ड्रॉ करते हैं तो हमको वन radian मिलती है। वैसे ही अगर टू आर्क होगी तो two radian, three arc three radian, four arc four radian, five arc five radian, six arc six radian. अब आप यहाँ पे देखिए, अभी यहाँ पर कुछ हिस्सा बचा हुआ है, तो इसको कैसे कैलकुलेट करें, हमको कैसे पता चलेगा कि ये जो बचा हुआ हिस्सा है वो कितना है।
तो इसको पता करने के लिए आ, हमारे पास एक मेथड है, उसको समझाने के लिए मैं एक एग्जांपल से आपको उसको समझाऊंगा। मान लीजिए हमारे पास एक स्केल है जीरो से टेन सेंटीमीटर का। मैं पता करना चाहता हूँ कि मैं इस पर टू सेंटीमीटर की कितनी स्ट्रिप बिछा सकता हूँ। तो सिंपल सा मैं क्या करूँगा, इस टेन में टू का डिवाइड करूँगा तो मुझे आंसर के रूप में फाइव मिलेगा। तो इसका मतलब है कि मैं इस स्केल पर टू सेंटीमीटर की फाइव स्ट्रिप बिछा सकता हूँ। तो चलिए हम काउंट करके देखते हैं, one two three four five. ठीक है, इसका मतलब है कि हमारा आंसर सही है। बिल्कुल वैसे ही अगर मैं पता करना चाहता हूँ कि इस सर्कल की सरकमफ्रेंस जो कि टू पाई आर होती है उसमें मैं आर लेंथ की कितनी आर्क बिछा सकता हूँ, तो मुझे क्या करना होगा, मुझे इस आर्क की जो लेंथ है आर, उसका इस टू पाई आर में डिवाइड करना होगा। जैसे आपने स्केल के केस में देखा, स्केल की टोटल लेंथ कितनी थी, वो थी टेन सेंटीमीटर। यहाँ पर सरकमफ्रेंस की टोटल लेंथ कितनी है, टू पाई आर. हमने वहाँ पर ये पता करना था कि हम टू सेंटीमीटर की कितनी स्ट्रिप बिछा सकते हैं, इसलिए हमने उसमें टेन में टू का डिवाइड किया था। हम यहाँ पर पता करना चाहते हैं कि हम सरकमफ्रेंस में कितनी आर का बिछा सकते हैं, तो हम यहाँ पर आर का डिवाइड करेंगे। तो फिर इस आर से आर कैंसिल आउट हो जाएगा और हमको मिलेगा टू पाई। तो ये क्या बताएगा, ये ये बताएगा कि हम इस सरकमफ्रेंस में कितनी आर्क बिछा सकते हैं, तो वो आंसर है टू पाई। तो यहाँ पर हमको ये पता चलता है कि जो सर्कल है उसके फुल रोटेशन में जो टोटल radian होगी वो six point two eight radian होगी, क्योंकि हमने पहले ही देख लिया था कि जितनी आर्क होगी उतनी radian होगी बाय कंपैरिजन। जब हम कंपैरिजन करते हैं तो यहाँ पर जब वन आर्क ड्रॉ हो रही थी तो यहाँ पर वन radian मिल रहा था। तो अब हमको ये पता चला है कि सर्कल के फुल रोटेशन में टू पाई आर्क होती है। तो सिंपल सी बात है कि सर्कल के फुल रोटेशन में जो radian होगी वो six point two eight radian होगी। आप देख सकते हो कि जब हमने काउंट किया था radian को तो हमको सिक्स radian तो मिल ही चुका था, लेकिन ये वाला हिस्सा बचा था, हम इसको काउंट नहीं कर पा रहे थे, तो हमने इसको इस तरह से काउंट किया। ठीक है, तो हमको जो टोटल radian मिला था वो था सिक्स पॉइंट टू एट radian. तो इसको थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं हम। अब देखिए कि सर्कल के फुल रोटेशन में जो एंगल होता है डिग्री में वो थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। तो अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, हम ये पता करना चाहते हैं कि यहाँ पर जब वन radian होगा, अभी तो यहाँ पर सिक्स radian दिख रहा है आपको, लेकिन यहाँ पर जब वन radian होगा मतलब सिर्फ हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, तब यहाँ पे जो एंगल होगा डिग्री में वो कितना होगा, अगर हम ये पता करना चाहते हैं तो जैसे हमने यहाँ पर पता किया कि जब हम वन आर का ड्रॉ कर रहे थे यहाँ पर वन radian बन रहा था बाय कंपैरिजन, बिल्कुल वैसे ही हम कंपैरिजन के थ्रू ये पता करना चाहते हैं कि जब यहाँ पर वन radian होगा तो वहाँ पे कितना डिग्री होगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, हमको पता है कि सर्कल के फुल रोटेशन में जो radian है वो सिक्स पॉइंट टू एट radian है और सर्कल के फुल रोटेशन में जो डिग्री है वो थ्री सिक्सटी डिग्री है। तो हम इन दोनों को इक्वल लिखेंगे।
ठीक है, कंपैरिजन करने के लिए ना। उसके बाद हम दोनों साइड टू का डिवाइड करेंगे तो हमको पता चलता है कि जब हमारे पास वन एटी डिग्री होता है, वन एटी डिग्री का तो पता आपको कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो एंगल होगा, ठीक है, उसको वन एटी डिग्री बोलेंगे। तो ये जो वन एटी डिग्री है ये पाई radian के बराबर होगा। अब वन radian तो आपको पता ही है, और पाई radian का मतलब पाई की वैल्यू क्या है, three point one four one seven, ठीक है। तो इसका मतलब है कि वन एटी डिग्री जो एंगल है वो पाई radian के बराबर है, बाय कंपैरिजन, कंपैरिजन कर रहे हैं हम, है ना। उसके बाद जब हम यहाँ पर दोनों साइड पाई का डिवाइड करते हैं और पाई की वैल्यू क्या है three point one four one five nine seven, उसके बाद जब हम यहाँ पर पाई की वैल्यू रखते हैं तो हमको वन radian इक्वल टू मिलता है one eighty degree upon three point one four one five nine, और इस तरह से हमको मिलेगा fifty seven point two nine degree. तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जब हमारे पास यहाँ पर वन radian होगा तो वन radian किसके बराबर होगा, fifty seven point two nine degree के बराबर होगा, ठीक है। तो इस तरह से हमको पता चलता है कि वन radian पे इतना डिग्री होता है। तो इसका मतलब है कि हम आ, radian को और डिग्री को आपस में कंपेयर कर सकते हैं, है ना। दोनों का काम क्या है, दोनों का काम है एंगल को मेज़र करना। डिग्री भी एंगल को मेज़र कर रही है, radian भी एंगल को मेज़र कर रही है। जैसे आप एक एग्जाम्पल के जरिए समझिए, मान लीजिए दो पॉइंट है, ठीक है, एक पॉइंट ए है और एक पॉइंट बी है। अगर मुझे उन दोनों पॉइंट की डिस्टेंस पता करनी है तो मैं उसको सेंटीमीटर में माप सकता हूँ, नैनोमीटर में माप सकता हूँ, मीटर में माप सकता हूँ, वो मेरी चॉइस है, मैं किसी भी पैमाने का यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। बिल्कुल वैसे ही अगर मुझे एंगल को मेज़र करना है तो मैं radian का यूज़ कर सकता हूँ, मैं डिग्री का यूज़ कर सकता हूँ, ये मेरी चॉइस के ऊपर है, जिसमें मैं ज़्यादा आसानी से काम कर सकूँ, ठीक है। अगर मुझे radian के केस में मेरा काम आसानी से बन रहा है तो मैं radian का यूज़ करूँगा, अगर मेरा जो काम है वो डिग्री के केस में आसानी से बन रहा है तो मैं डिग्री का यूज़ करूँगा, ठीक है, जिससे मुझे सहूलियत हो मैं उसका यूज़ करूँगा। तो चलिए ठीक है, मुझे लगता है आपको यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब ये जो रिज़ल्ट मिला है हम इनको रख लेते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमको इस तरह से कुछ रिज़ल्ट मिले हैं जिनको आप याद रखना चाहे तो रख सकते हैं क्योंकि ये काम में आएंगे। उसके बाद यहाँ पे ये देखिए हमको मिला है pi radian equal to one eighty degree. तो हम यहाँ क्या करेंगे, हम दोनों साइड वन एटी डिग्री का डिवाइड कर देंगे तो हमको इस तरह से वन डिग्री इक्वल टू मिलेगा pi by one eighty degree radian. तो ये जो है हमको यहाँ पर क्या मिला है, यहाँ पर हमको ये पता चल रहा है कि जब यहाँ पर वन डिग्री का एंगल होगा तब आ, ये जो radian होगी वो होगी pi by one eighty degree, है ना। मतलब हमने वन डिग्री पे कितना radian होगा ये पता किया है।
उसके बाद मान लीजिए मुझे ये पता करना है कि 90 डिग्री पे जो एंगल होगा radian में वो कितना होगा, तो वो मैं कैसे पता करूँगा। ठीक है, अभी तो हम यहाँ पर कंपैरिजन कर रहे थे, बिल्कुल वैसे ही हम इसको भी करेंगे ना। आपको क्या करना है कि यहाँ पर 90 डिग्री मल्टीप्लाई बाय वन करना है। उसके बाद आप देख सकते हो कि वन डिग्री कितने के बराबर है, pi by one eighty degree radian के बराबर है। तो हम इसकी वैल्यू यहाँ पर रख देंगे तो हमको क्या मिलेगा, पाई बाय टू radian. इसका मतलब है कि 90 degree pi by two radian के बराबर होता है, है ना। इस 90 से 180 कैंसिल आउट हो जाएगा, टू मिलेगा, पाई बाय टू आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हम डिग्री को radian में कन्वर्ट कर सकते हैं, है कि नहीं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जब यहाँ पर एंगल 90 डिग्री का रहता है तो यहाँ पे जो radian होगी वो पाई बाय टू होगी। ठीक है, दोनों एंगल को मेज़र करने का काम कर रही है, तो इससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है ना। तो अब उसके बाद चलते हैं हम कुछ एग्जांपल देख लेते हैं। मान लीजिए हमको 45 डिग्री को radian में कन्वर्ट करना है, तो हमने ये वाला तरीका देखा, इससे भी सिंपल तरीका है, मतलब यही वाला तरीका, लेकिन इसको इस तरह से समझिए। हमको क्या करना है, हमको सिंपल सा इसमें पाई बाय वन एटी डिग्री का मल्टीप्लाई कर देना है। जब हम इसका यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको मिलेगा पाई बाय फोर। बस ये डिग्री radian में कन्वर्ट हो गया। अब मान लीजिए मुझे यहाँ पर radian में जो वैल्यू मिली है इसको मैं डिग्री में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, मैं इसका उल्टा 180 डिग्री बाय पाई का यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दूँगा, तो मुझे मिलेगा 45 डिग्री। ठीक है, तो आप देख सकते हो जब भी आपको किसी डिग्री को radian में कन्वर्ट करना हो तो आप उसमें पाई बाय 180 डिग्री का मल्टीप्लाई कर दो, वो radian में कन्वर्ट हो जाएगी। और अगर radian को डिग्री में कन्वर्ट करना हो तो उसमें 180 डिग्री बाय पाई का मल्टीप्लाई कर दो तो वो डिग्री में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आप देख सकते हो कि हम कंपैरिजन के थ्रू हम radian को डिग्री में कन्वर्ट कर सकते हैं, है ना। और हमको ये भी पता चल गया कि वन radian कितने डिग्री के बराबर होती है। और उसके बाद हमने यहाँ पर ये भी देख लिया कि radian का कॉन्सेप्ट है क्या है, radian भी क्या काम करती है, radian भी एंगल को मेज़र करने का काम करती है और डिग्री भी एंगल को मेज़र करने का काम करती है, दोनों का काम एक ही है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि जो radian है वो trigonometry में काम कैसे कर लेती है। जैसे आपने देखा होगा कि साइन 90 डिग्री की वैल्यू वन होती है, साइन 45 डिग्री की वैल्यू वन बाय रूट two होती है। तो ये जो वैल्यूज़ है वो आपने डिग्री पे तो देखी ही होगी। अब ये जो वैल्यूज़ है radian पे भी कैसे काम करती है, तो देखिए हमारे पास यहाँ पर जो राइट एंगल ट्रायंगल होता है इसकी एक विशेष प्रॉपर्टी होती है जिस पर पूरी की पूरी trigonometry टिकी हुई है, या मैं ये कहूँ कि जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है इससे ही बना है। ठीक है, तो इस प्रॉपर्टी को समझने के लिए मान लीजिए यहाँ पर जो एंगल है वो 60 डिग्री है, है ना। मतलब हमको कोई भी एक एंगल लेना है, उसके बाद अगर हम इन तीन लाइनों में से किन्हीं दो लाइनों को लें, जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं ऑपोजिट को लूँ और हाइपोटेनस को लूँ और ऑपोजिट में हाइपोटेनस की लेंथ का डिवाइड कर दूँ तो मुझे जो रिजल्ट मिलेगा, आप देखोगे कि अगर इस साइज के ऊपर मैं इस ऑपोजिट और हाइपोटेनस की लेंथ का रेशियो पता करूँ और उसके बाद इसका साइज़ बढ़ा दूँ, अब साइज़ बढ़ाऊँगा तो सिंपल सी बात है कि ऑपोजिट की लेंथ बढ़ जाएगी, हाइपोटेनस की लेंथ बढ़ जाएगी। लेकिन फिर भी अगर मैं इस ऑपोजिट की लेंथ में हाइपोटेनस की लेंथ का डिवाइड करूँगा तो मुझे जो आंसर मिलेगा वो पिछले वाले केस में जो आंसर मिला था बिल्कुल उसके बराबर ही होगा, उसमें बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। क्यों ऐसा कब होगा? ऐसा तभी होगा जब यहाँ पर एंगल फिक्स है। पहले भी सिक्सटी डिग्री था, अभी भी सिक्सटी डिग्री है, तो एंगल फिक्स है। तो इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब होता है कि ये जो हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है, इसका जो शेप है वो फिक्स हो चुका है, वो शेप बिगड़ नहीं रहा है, है ना। तो अगर शेप फिक्स हो जाता है उसके बाद उसकी किन्हीं दो लाइनों का जो रेशियो होता है वो हमेशा फिक्स हो जाता है, है ना। तो ये प्रॉपर्टी होती है, इसका यूज़ करके हमने trigonometric functions बनाए थे। अब अगर आप चाहें तो आप अपनी कॉपी में एक 60 डिग्री के एंगल पर एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाइए, उसके बाद उसकी ऑपोजिट की लेंथ पता कीजिए और हाइपोटेनस की लेंथ पता कीजिए और उसमें ऑपोजिट की लेंथ में हाइपोटेनस की लेंथ का डिवाइड कर दीजिए, आपको इस तरह से एक रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, अगर आप मेज़रमेंट सही तरीके से करते हो और राइट एंगल ट्रायंगल बिल्कुल सही तरीके से बनाते हो तो आपका जो रिजल्ट है वो बिल्कुल यही आएगा। अगर आप थोड़ा सा भी मेज़रमेंट गलत करते हो तो आपका आंसर इससे थोड़ा अलग आ सकता है, लेकिन बिल्कुल लगभग लगभग यही आएगा। ये एक्यूरेट आंसर है ना। तो हमने क्या किया, हमने इस रेशियो को एक नाम दिया, आ, इसको हमने बोला साइन फंक्शन। अब यहाँ पर 60 डिग्री पे वैल्यू ये आ रही थी तो हमने साइन 60 डिग्री की वैल्यू क्या रखी, zero point eight six six zero two, है ना। आप इसी तरह से जो बाकी trigonometric फंक्शन है वो सारे इसी तरह से बने हुए हैं। यहाँ पर तीन लाइन है तो तीन लाइनों का अलग अलग तरीके से छः तरीके से रेशो लगाया जा सकता है। जैसे ऑपोजिट और हाइपोटेनस के रेशो को हमने साइन फंक्शन बोला, वैसे ही इसका उल्टा हाइपोटेनस और ऑपोजिट के रेशो को कोसेक फंक्शन बोलते हैं। ठीक है, इसी तरह से कोस फंक्शन बना है, टेन फंक्शन बना है। ठीक है, आपको पता होगा कि टेन फंक्शन इस ऑपोजिट और एडजेसेंट का रेशो होता है। ठीक है, ये तो आपको पता होगा, trigonometry की बात है ये। लेकिन हम यहाँ पर ये देखना चाहते हैं कि trigonometry काम कैसे करती है एंगल के केस में, मतलब डिग्री के केस में। ठीक है, तो आप देख सकते हो कि सिक्सटी डिग्री पे जो वैल्यू होती है इस तरह से होती है। उसके बाद जब एंगल बढ़ेगा, मान लो सेवेंटी डिग्री होता है, तो वैल्यू इस तरह से होगी। बस ऑपोजिट की लेंथ में हाइपोटेनस की लेंथ का डिवाइड कर रहा है, हमको इस तरह से वैल्यू मिलेगी। साइन नाइन्टी डिग्री पे जो वैल्यू होगी वन होगी। क्यों? आप देख सकते हो कि जब यहाँ पर एंगल ये बढ़ता जाएगा और जब नाइन्टी डिग्री होगा तब इस ऑपोजिट और हाइपोटेनस की लेंथ बराबर हो जाएगी। और जब हम ऑपोजिट की लेंथ में हाइपोटेनस का लेंथ डिवाइड करेंगे, जब 90 डिग्री का एंगल होगा तो हमको वन मिलेगा। ठीक है, तो ये तो साइन फंक्शन के बारे में बात हुई। तो आप देख सकते हो कि trigonometric फंक्शन में क्या होता है कि ये जो राइट एंगल ट्रायंगल है, अगर इसका एंगल फिक्स है, मतलब इसका जो शेप है वो फिक्स हो जाता है। उसके बाद अगर हम इसकी किन्हीं दो लाइनों का रेशो पता करें तो वो हमेशा फिक्स होता है, चाहे इस राइट एंगल का साइज़ कितना भी बड़ा या छोटा कर लो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इसी प्रॉपर्टी का यूज़ होता है आगे, ठीक है। अब चलिए देखिए हम हमारे पुराने केस पे वापस आ जाते हैं। अभी जो हमने सीखा उसका भी हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। अब मान लीजिए हमारे पास ये जो रिज़ल्ट आए हैं, आ, हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर एक राइट एंगल ड्रॉ करेंगे। हमने देख लिया कि यहाँ पर एंगल फिक्स है और उसके बाद अगर हम किन्हीं दो लाइनों का रेशो पता करेंगे तो वो हमेशा फिक्स रहेगा। इसका यूज़ करके हम trigonometric functions की वैल्यूज़ बनाते हैं। तो अब हम एंगल को डिग्री में मेज़र करें या फिर radian में मेज़र करें, उससे क्या फ़र्क पड़ रहा है? हमको तो इससे मतलब है कि जो ये राइट एंगल ट्रायंगल है इसका जो शेप है वो फिक्स हो जाए, ठीक है। वो फिक्स शेप फिक्स होने का मतलब है कि इसकी जो आकृति है वो चेंज ना हो, लेकिन अगर साइज़ कम ज़्यादा करें तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है ना। तो जैसे एग्जांपल के तौर पे आपको समझाऊँ तो ठीक है, मैं पावर पॉइंट का यूज़ कर रहा हूँ, है ना, ठीक है। तो मैं एक प्लेन ले लेता हूँ, ठीक है। इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, जैसे आप देखो मैंने यहाँ पर एक ऐसा रेक्टेंगल ड्रॉ किया है, ठीक है। तो इसका शेप इस तरह से, अगर मैं इसको इस तरह से कर दूँ तो आप देखो शेप बिगड़ गया है ना। लेकिन चलो ये जो रेक्टेंगल है हमारा इस तरह से, अगर मैं शिफ्ट की प्रेस करके रखता हूँ और इसका साइज़ बढ़ाता हूँ तो देखिए जो शेप होता है ना वो फिक्स हो जाता है शिफ्ट की दबाने से। अब देखिए मैं इसका जो शेप है वो फिक्स है लेकिन साइज़ बढ़ गया है। मैं यही बात कर रहा हूँ वहाँ पे भी कि हम ठीक है, इसको हम डिलीट कर लेते हैं पहले, कि मैं यही बात कर रहा हूँ यहाँ पे कि ये जो शेप है यहाँ पे हम उसको फिक्स करना चाहते हैं। तो फिक्स करने के लिए हम यहाँ पर radian का यूज़ कर रहे हैं, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हम डिग्री का भी यूज़ कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हमको पता है कि हम radian को डिग्री में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद चलिए उसको थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पे जो एंगल है वो ज़ीरो डिग्री है और radian में ज़ीरो है। ये 90 डिग्री और पाई बाई टू, ये तो आपको पता होगा ना कि इसको ज़ीरो डिग्री बोलते हैं, इसको 90 डिग्री, मतलब यहाँ पे जब एंगल बढ़ता जाएगा यहाँ आके 90 डिग्री हो जाएगा, यहाँ पे आके 180 डिग्री हो जाएगा, फिर यहाँ पे जाके 270 डिग्री हो जाएगा और वापस घूम के 360 डिग्री हो जाएगा, और इसको radian में टू पाई बोलते हैं, है ना। उसके बाद हम इसका यूज़ करेंगे। देखिए जब हम एंगल को बढ़ा देते हैं, जिससे कि जब 90 डिग्री से ज़्यादा हो जाता है, तो याद रखिएगा हमारा जो एंगल है वो हमेशा इस हाइपोटेनस की लेंथ के साथ रहेगा, ठीक है। हमको इस एंगल को नहीं देखना है। अगर हम सिर्फ इसी एंगल को देखेंगे तो हमारा जो एंगल है वो मैक्सिमम से मिनिमम ज़ीरो डिग्री से 90 डिग्री के बीच में ही रह जाएगा, ठीक है। तो अगर हमको trigonometry को 90 डिग्री से आगे के एंगल के लिए यूज़ करना है तो आप देख सकते हो कि ये जो एंगल है वो इस हाइपोटेनस के साथ होना चाहिए, ठीक है।
तो इस एंगल को देखिए, अगर एंगल 90 डिग्री से ज़्यादा है तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो एडजेसेंट है वो माइनस एक्स एक्सिस में है, तो इसका मतलब है कि इसकी जो लेंथ है वो माइनस होगी, ठीक है, मतलब नेगेटिव होगी। उसके बाद आप देखिए कि जो कोस फंक्शन होता है वो एडजेसेंट और हाइपोटेनस का रेशियो होता है। तो आप देख सकते हो कि एडजेसेंट जो है वो नेगेटिव है, उसकी लेंथ नेगेटिव है। उसमें अगर हम हाइपोटेनस का लेंथ अगर डिवाइड करेंगे तो हमको जो आंसर मिलेगा वो नेगेटिव होगा, ठीक है। तो इस तरह से हमको पता चलता है कि 90 डिग्री से 180 डिग्री के बीच में, या फिर मैं ये ऐसा बोलूँ कि पाई बाय टू से पाई के बीच में जो कोस फंक्शन की वैल्यू होगी वो नेगेटिव होगी, क्योंकि यहाँ पर ये वाली जो लाइन है वो नेगेटिव एक्स एक्सिस में है, ठीक है। तो इस तरह से trigonometric फंक्शन की वैल्यू डिसाइड होती है। और आपको ये भी पता चल गया होगा कि कैसे radian यहाँ पर trigonometric functions में काम करती है, ठीक है। इसी तरह से आ, जो बाकी trigonometric फंक्शन होते हैं, tan function, sec function, cot function, इन सब में एडजेसेंट का यूज़ होता है। आप देख सकते हो कि सेक फंक्शन हाइपोटेनस और एडजेसेंट का रेशियो है, कॉट फंक्शन एडजेसेंट और अपोजिट का रेशियो है। यहाँ पर सब दूर एडजेसेंट आ रही है, तो इसका मतलब है कि ये सारे फंक्शन 90 डिग्री से 180 डिग्री के बीच में नेगेटिव होंगे, मतलब इनकी जो वैल्यू होगी वो नेगेटिव होगी। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं कोस 110 डिग्री पे वैल्यू पता करना चाहता हूँ, तो मुझे एक बात कंफर्म हो जाएगी कि जो वैल्यू होगी वो नेगेटिव होगी, ठीक है। अब वैल्यू क्या होगी, वैल्यू सिंपल सी बात है, जो एडजेसेंट है इसकी लेंथ और हाइपोटेनस की लेंथ उसका डिवाइड होगा, ठीक है। अब अब एक काम कर लो कि ये जो सर्कल है हमारा वो यूनिट सर्कल मान लो उसको, मतलब ये जो हाइपोटेनस की लेंथ है इसको वन मान लो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि रेक्टेंगल ट्रायंगल जो है उसका साइज़ क्या है, है ना। अगर हम इस हाइपोटेनस की लेंथ वन मान लेते हैं, मतलब इस सर्कल की जो रेडियस है वन मान लेते हैं, तो हमारा काम आसान हो जाएगा। उसके बाद एडजेसेंट की लेंथ का डिवाइड कर दो वहाँ पे, ठीक है। तो सॉरी एडजेसेंट की लेंथ में हाइपोटेनस की लेंथ का डिवाइड कर दो, तो हमको कोस फंक्शन की वैल्यू मिल जाएगी। हमको यहाँ पर एंगल पता होना चाहिए, है ना। आ, उसके बाद हम अगर एंगल बढ़ा दें, जैसे एग्जांपल के तौर पे हम 180 डिग्री से 270 डिग्री के बीच में कोई सा भी एंगल ले लें, है ना, एंगल कोई सा भी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस क्वाड्रेंट में। उसके बाद आप यहाँ पे देखो ये वाली जो लेंथ है एडजेसेंट और अपोजिट, इन दोनों की जो लेंथ है वो माइनस एक्स एक्सिस और माइनस वाई एक्सिस में है, मतलब दोनों नेगेटिव है। अगर नेगेटिव और नेगेटिव का रेशियो लेंगे तो पॉजिटिव हो जाएगा। इसका मतलब है कि यहाँ पर टेन फंक्शन ऑपोजिट और एडजेसेंट का रेशियो पॉजिटिव होगा, ठीक है, इसके बीच में। बाकी ऑपोजिट और हाइपोटेनस या एडजेसेंट और ऑपोजिट के रेशियो के जितने भी फंक्शन हैं वो सारे नेगेटिव होंगे, ये तो आपने देख लेना है ना। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि इस एंगल के बीच में 270 से 360 डिग्री के बीच में आ, वो सारे फंक्शन जो कि इस ऑपोजिट के साथ रेशो बनाते हैं वो सारे नेगेटिव होंगे, और जो फंक्शन इस एडजेसेंट और हाइपोटेनस के बीच में रेशो बनाते हैं वो पॉजिटिव होंगे। ठीक है, तो मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि radian क्या चीज़ है और डिग्री क्या चीज़ है और radian यहाँ पर trigonometry में कैसे काम करती है, उनकी वैल्यूज़ किस तरह से डिसाइड होती है। ठीक है, वैल्यूज़ इन लाइनों की लेंथ से डिसाइड होती है ना। और उसके बाद जब आप बात करोगे कि हमें जो रिज़ल्ट है वो ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ कैसे मिलेंगे, क्योंकि आपने देखा कि अगर हम ये जो लाइन की लेंथ है उसको एक्यूरेसी के साथ नहीं माप पाते हैं तो हमारा जो रिज़ल्ट होगा वो गलत होगा, सीधी सी बात है, है ना। तो जो trigonometric फंक्शन है उसकी वैल्यू अगर एक्यूरेट नहीं होगी तो अगर हम जहाँ पे trigonometric फंक्शन का यूज़ कर रहे हैं तो उसका जो रिज़ल्ट आएगा वो भी एक्यूरेट नहीं होगा। तो trigonometric फंक्शन में वैल्यूज़ एक्यूरेट लाने के लिए हम क्या करते हैं कि हम Taylor theorem का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो Taylor theorem में क्या करता है कि वो trigonometric फंक्शन को एक पावर सीरीज के रूप में कन्वर्ट करता है। ठीक है, अब आप यहाँ पे देखिए, हम यहाँ पर जो एक्स है इसकी वैल्यू को हम radian में लेके चलते हैं, हम डिग्री में लेके नहीं चलते हैं। यहाँ पर Taylor theorem में radian का यूज़ किया गया है, ये radian का एक यूज़ है और बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज़ है। ठीक है, जिसके कारण हमको sine function, cos function, tan function, बाकी जो trigonometric फंक्शन है उन सब की जो वैल्यू है वो एक्यूरेट तरीके से पता चली है। ठीक है, किसकी हेल्प से? Taylor theorem की हेल्प से। और Taylor theorem में क्या यूज़ किया गया है? radian को यूज़ किया गया है। ये जो एक्स है ये यहाँ पर radian में होगा, डिग्री में नहीं होगा। ठीक है, तो इस तरह से हमको radian का यूज़ भी पता चलता है। और उसके बाद एक बात याद रखिएगा, हमको जो वैल्यूज़ है वो एक्यूरेट से एक्यूरेट मिलनी चाहिए, है ना। जि, जितनी वैल्यू एक्यूरेट होगी उसका जो रिजल्ट होगा उतना एक्यूरेट होगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर मैं किसी प्रॉब्लम में साइन फंक्शन का यूज़ कर रहा हूँ और साइन फंक्शन की जो वैल्यू है वो हल्की सी भी गलत है, है ना, तो जो मुझे आंसर मिलेगा उस प्रॉब्लम का वो भी गलत होगा। ठीक है, उसमें भी थोड़ा सा एरर आएगा। अगर साइन फंक्शन की वैल्यू एकदम सही है तो उसका जिस प्रॉब्लम में साइन फंक्शन का यूज़ कर रहा हूँ उसका जो रिजल्ट आएगा वो भी एक्यूरेट होगा, है ना। तो एक्यूरेसी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और आप देखिए कि यहाँ पर हम radian में पाई का यूज़ करते हैं, pi by two, pi by four, ऐसी वैल्यूज़ मिल रही है हमको। तो जो पाई है उसकी वैल्यू भी एक्यूरेट होनी चाहिए। तो यहाँ पर पाई की इंपॉर्टेंस का भी पता चलता है कि पाई इंपॉर्टेंट क्यों होता है। मैंने इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाया कि पाई इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, उसकी वैल्यू कैसे पता की जाती है, जिसकी लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे रहा हूँ। और मैंने Taylor theorem के ऊपर भी एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें मैंने बताया कि कैसे Taylor theorem काम करती है, वो कैसे इस फंक्शन को एक पावर सीरीज़ के रूप में कन्वर्ट करती है, उसकी लिंक भी मैं ऊपर आई बटन में दे रहा हूँ। ठीक है, आप चाहे तो दोनों को जाके देख सकते हो।
और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक रहेगी, है ना। आप, मैं चाहूँगा कि आप दोनों को देखें, ठीक है, आप दोनों वीडियो देखें कि Taylor theorem क्या चीज़ है और जो pie है उसकी वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जाती है, है ना, एक्यूरेट वैल्यू कैसे पता की जाती है। तो आपको समझ में आएगा कि मैथमेटिक्स कैसे काम करती है। तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपके माइंड में किसी तरह का कोई क्वेश्चन है या फिर कुछ पूछना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। देखिए, मैं भी एक स्टूडेंट हूँ, मुझे मैथमेटिक्स का इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है, लेकिन जितना भी है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आप क्वेश्चन पूछते हो और अगर मुझे आता है तो मैं आपको क्वेश्चन का जवाब ज़रूर दूंगा, या फिर मैं कोशिश करूँगा कि किसी तरह से आपका क्वेश्चन का जवाब दे सकूँ, ठीक है। तो प्लीज़ आप क्वेश्चन ज़रूर पूछिएगा अगर आपको कुछ डाउट है तो। तो thanks for watching, अब मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।